नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज मैं व्रत में खाने वाली sabudana ka paratha की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अंत तक हमारा वीडियो देखिए कि सॉफ्ट सॉफ्ट और मुलायम मुलायम कैसे बनाना है sabudana ka paratha. तो यहाँ पर मैंने साबूदाना लिया है छोटे वाला, यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मैंने लिया हुआ है। अब हम साथ में इसे, आप बड़ा भी या छोटा कोई भी साबूदाना ले सकते हैं। इसके साथ हम ले लेंगे दो आलू। आलू को पहले बॉईल कर लेंगे और इसके बाद इसे छील लेंगे। तो चलिए बॉईल कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया हुआ है गोलकी कुटा हुआ एक चम्मच, साथ में एक चम्मच जीरा लिया है और अदरक कद्दूकस किया हुआ एक चम्मच लिया हुआ है और एक चम्मच हम लेंगे हरी मिर्च, आप लाल मिर्च भी ले सकते हैं। अब हम ले लेते हैं यहाँ पर कढ़ाई। कढ़ाई में पहले हम साबूदाने को गर्म कर लेंगे, फ्लेम को लो रखेंगे। साबूदाना गर्म हो जाएगा तो ये पीसने में बहुत ही आसान होगा और बहुत ही अच्छे से पिस जाएगा। यहाँ गर्म कर लिया हमने, ये देखिए बढ़िया से फ्लेम को मैंने लो रखा है और सारा साबूदाना गर्म हो चुका है। अब मिक्सर की जार में डालकर इसे हम पीस लेंगे। जैसे हम आटा पीसते हैं, बिल्कुल मोटा नहीं पीसना है। और ये देखिए हम इस तरह से पीस लेंगे इसे पहले। अब आलू को हम पहले छिलका हटा लेंगे। आलू बॉईल कर लिया है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। आप इसी तरह से हमारा सपोर्ट करते रहिए, आपके सपोर्ट की हमें बेहद ज़रूरत है। अब कद्दूकस से हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए इससे क्या हुआ कि हमारे आलू में बिल्कुल ढेला ढेला नहीं रहेगा और अच्छे से ये मैश हो जाएगा। दोस्तों अगर आप साबूदाना के खिचड़ी बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आई बटन पर दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए कद्दूकस कर लिया मैंने आलू को, दूसरे आलू को भी इसी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए हाथ के मदद से मैंने छोटा वाला कद्दूकस लिया है, इससे बहुत ही आसानी से ये कद्दूकस हो जाता है। और ये देखिए मैंने कद्दूकस कर लिया है, एक भी ढेला ढेला नहीं है। आलू मैंने अच्छे से बॉईल किया हुआ था। साबूदाना को मैंने पीस लिया है एकदम महीन। अब एक छन्नी से इसे चाल लेंगे पहले। अगर आप मोटा साबूदाने को रखेंगे तो आप जब बेलेंगे तो ये फटने लगेगा। तो इस तरह से आपको महीन पीस लेना है और चाल लेना है। आटा चालने वाली चलनी से जो भी है आपके पास, इसमें कुटा हुआ गोलकी, अदरक और साथ में जीरा भी हम डाल देंगे और हरी मिर्च, अब स्वाद अनुसार नमक, सेला नमक और आलू बॉईल किया हुआ हम डालकर पहले इसे मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। ध्यान रखिएगा कि पहले पानी नहीं डालना है, आपको आलू के साथ मिला लेना है कि आपको देख लेना है कि आलू आपके पास कितना है। अगर घटेगा तब आप पानी डालिएगा, नहीं तो पानी मत डालिएगा। ये देखिए अगर घटे तो पानी डालना ही है, डालना है, और नहीं घटे तो नहीं डालना है। तो पहले आलू के साथ मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए इसे मिक्स करके पहले बढ़िया से, और इसके बाद हम जैसे रोटी का आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से सानना है, एकदम सॉफ्ट एकदम मुलायम।
बेलने में कोई झंझट नहीं होगा। अगर आप मोटा आटा रखेंगे तो बेलने में झंझट होगा। अगर आपको इसको बारीकी से पीस कर और चलनी से चाल लीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। बहुत ही सॉफ्ट और व्रत में खाने वाली बहुत ही टेस्टी ये पराठा बनकर रेडी होता है साबूदाना का। तो ये देखिए बातों बातों में मैंने इस तरह से आटा लगा लिया है और इसको अब हम रखेंगे रेस्ट पर। तो चलिए इसे रख देते हैं, ढक देते हैं आधे घंटे के लिए, एक घंटा भी रख सकते हैं आप। अब ये देखिए आधा घंटा हो चुका है और ये देखिए फूल भी चुका है। साथ में डाल देंगे हरी धनिया, थोड़ा सा हल्दी और आधे चम्मच घी डाल देंगे। डालने के बाद आटे को ना फिर से इसे गूँथेंगे क्योंकि ये फूल चुका है। अब ये अच्छे से हम इसे सॉफ्ट कर लेंगे और मुलायम। ध्यान रखिएगा कि पानी की ज़रूरत पड़े तो इसमें पानी डालना है। आलू के साथ पहले मिक्स कर लीजिए, इसके बाद पानी डालिए। तो ये देखिए हाथों से इसे अच्छे से मसल मसल कर सान लेना है, तभी पराठा जो है बहुत ही टेस्टी बनेगा और फटेगा भी नहीं। तो ये देखिए बातों बातों में मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है बढ़िया से। ये देखिए बढ़िया से ये मिक्स कर लिया हमने। अब क्या करेंगे कि एक लोई लेंगे, ये देखिए, और हाथ में घी या तेल जो भी आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। अब इसका लोई कर लेंगे और इसको बेलेंगे। दोस्तों अगर आप साबूदाना का खिचड़ी बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आई बटन पर दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए इसको थोड़ा सा घी ले लेंगे या तेल और इसको बेलेंगे, जो भी आपको पसंद है। थोड़ा सा अच्छे से इसे प्रेस कर देंगे, बढ़ा देंगे। अब इसको तेल या घी लगाकर अच्छे से इसे बेलेंगे, हल्के हाथों से अलट पलट कर बेल लेंगे। एकदम गोल, बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम ये बनकर रेडी होता है। तो ये देखिए अच्छे से इसे मैंने बेल लिया है। अब इसे बेल कर एक दो रख लेंगे और इसके बाद इसे सेकेंगे। तो चलिए थोड़ा सा घी लगाकर इसको फिर से बेल लेते हैं। थोड़ा सा मैंने घी लगा दिया है और इसको बेल लेंगे। सावन का महीना है, लहसुन प्याज बिल्कुल नहीं चल रहा है, तो ये पराठा आप बनाकर खा सकते हैं किसी भी व्रत में जिसमें सेला नमक डलता हो, बिना लहसुन प्याज का है। जब मन हो बनाइए खाइए, बहुत ही टेस्टी ये बनता है, साथ में हेल्दी भी। तावा जब गर्म हो जाए तभी डालना है। तावा गर्म है हमारा तो मैंने डाल दिया है। एक तरफ हो जाए तो दूसरे तरफ भी पलट लेना है और एक तरफ हो चुका है तो इसमें मैंने घी लगा दिया है। इस तरह से चारों तरफ घी, आपको जितना खाना है घी बटर आप इसमें लगा सकते हैं। अलट पलट कर अपने मनपसंद तेल के साथ इसे घी या बटर के साथ आप बना सकते हैं इसे। तो देखिए दोनों तरफ मैंने लगा दिया है और ये बहुत ही लचीला और सॉफ्ट बनता है। तो चलिए इसे अलट पलट कर हम इसे सेक लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ भी बढ़िया सा कलर आ चुका है और थोड़ा थोड़ा ये फूल भी चुका है। अलट पलट कर इसी तरह से सारे पराठे को हम सेक लेंगे। खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है। ये देखिए साइड साइड से फूल भी रहा है, निकाल कर रख लेंगे। दूसरा भी इसी तरह से हम सेक लेंगे। जितना पराठा है इसी तरह से अलट पलट कर सेक लेना है। एक तरफ हो जाए तो दूसरी तरफ भी पलट कर इसमें हम लगा देंगे घी और ये देखिए बातों बातों में हमारा पराठा बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी, खाने में बहुत ही स्वाद लगता है और इसे खाने से बहुत ही एनर्जी आता है। ये देखिए अब इसमें इस तरफ भी हम घी लगा देंगे और दोनों तरफ पलट पलट कर इसे सेक लेंगे। चलिए इसे पलट लेते हैं और ये देखिए दोनों तरफ ये हो चुका है, बढ़िया से फूल भी रहा है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। ये देखिए साइड साइड से आप देख सकते हैं कि फूल रहा है sabudana ka paratha. व्रत में खाना ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ही एनर्जी देता है और टेस्टी भी लगता है, हमारे बच्चे भी बहुत ही पसंद करते हैं। तो चलिए इसे भी निकाल कर रख लेते हैं, दोनों तरफ हो चुका है। और गर्मा गर्म अपने मनपसंद चटनी के साथ, दही के साथ या जिससे आप खाना चाहें उससे आप इसे खा सकते हैं। साथ में मैंने दही लिया है और साथ में आम का सीज़न है तो मैंने आम भी लिया हुआ है। सावन का महीना है, चलिए इसे इंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। ये देख सकते हैं कि एकदम रुइया का जैसा है, एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम, एकदम नरम और एकदम लचीला। तो ज़रूर बनाइए और इन्जॉय कीजिए। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही टेस्टी ये लगता है खाने में। आप मनपसंद सब्जी के साथ या दही के साथ एंजॉय कीजिए। फिर से मिलती हूँ।